किडनी खराब हो गई है इसलिए डायलिसिस करवाना पड़ेगा, यही सुना है आपने, और मजबूर होकर आपके पास कोई और रास्ता नहीं बचता और आप जाते हैं डायलिसिस के लिए और मजबूर हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात सोचिए कि खराब है क्या? किडनी खराब का मतलब क्या होता है? अगर हमारे घर में कोई चीज़ खराब हो जाती है, मिक्सी खराब हो गई, इसका मतलब वो चलेगी नहीं, उसमें काम नहीं होगा, आप चटनी बना नहीं सकते। यस और नो, ऐसा ही है ना? तो अगर किडनी खराब हो गई, इसका मतलब क्या कि आपकी किडनी वर्क नहीं कर रही, उसका सिस्टम खराब। और अगर डॉक्टर कहता है कि किडनी खराब हो गई है तो सबसे पहले एक छोटी सी चीज चेक कीजिए कि क्या आपको यूरिन आ रहा है या नहीं, आपकी बॉडी में यूरिन बन रहा है या नहीं। अगर बन रहा है तो किडनी ठीक है, पूरी नहीं लेकिन हाँ फंक्शन उसमें है, अभी उसका काम चल रहा है। कैसे? क्योंकि जो किडनी है उसी का तो काम है यूरिन बनाने का। इट मीन्स हमारी किडनी वर्क कर रही है, लेकिन उसके काम करने की जो एफिशिएंसी है, जितनी जान से वो पहले काम करती थी, अब वो उतने अच्छे तरीके से काम नहीं कर पा रही है। या ये कहा जाए ब्लड में creatinine level, urea level, potassium level बढ़ रहा है, ठीक है, ये बात समझ आती है कि फंक्शन पूरा नहीं हो रहा है इसकी वजह से ये बढ़ रहा है, लेकिन काम नहीं कर रही, खराब है इसलिए डायलिसिस कराना पड़ेगा, ये बिल्कुल गलत है। दूसरी चीज, अगर कोई किडनी फेलियर का पेशेंट दवाई ले रहा है रेगुलर बेसिस पे और फिर भी उसका क्रिएटिनिन लेवल बढ़ रहा है, पोटेशियम लेवल बढ़ रहा है, वो लेवल 2 से लेवल 3, लेवल 3 से लेवल 4, लेवल 5 और लेवल 6 तक आ जाता है, तो इसका मतलब एक चीज़ तो बहुत सिंपल है, जो आप दवाई ले रहे हो उसमें कोई कमी है, वरना ये सब क्यों बढ़ते भाई? अगर आप किसी चीज़ का इलाज करवा रहे हो और वो बीमारी ठीक नहीं हो रही, इसका मतलब क्या है कि वो दवा सही काम नहीं कर रही, अपना सही रिजल्ट नहीं दे रही। ये बात क्लियर है ना भाई? इसी की वजह से लेवल्स बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ चेक करना बहुत ज़रूरी है कि जो आप दवा खा रहे हैं क्या वो सही है या नहीं। देखो, इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अब मान लीजिए आपका चेहरा गंदा हो रखा है, मिट्टी लगी हुई है, कुछ काम कर रहे थे लग गई, चेहरा गंदा हुआ है, और आप गए बाथरूम में, शीशे में देखा आपने और आप क्या करने लग गए, उस शीशे को साफ, और कह रहे हो यार इतनी देर हो गई रगड़ते रगड़ते लेकिन ये चेहरा साफ नहीं हो रहा। तो क्या पॉसिबल है वो साफ दिखेगा? नहीं ना। क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, गलत काम। क्या गलत काम? हम मुंह धोने की बजाय क्या साफ कर रहे हैं, शीशे को। सेम इसी तरीके से एक पेशेंट क्या करता है, किडनी की दवा लेते वक्त वो वो सारी दवा लेता है जिससे हमारी बॉडी में विटामिन्स हमें मिलते हैं, मिनरल्स मिलते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व होता है, आयरन की गोली होती है, लेकिन वो दवा नहीं होती जो आपके किडनी के फंक्शन पर वर्क करती है। वरना आप गूगल करें और खुद चेक करें, क्योंकि अगर ऐसा होता तो किडनी का वर्क ठीक होता, इंप्रूव होता, वो खराब नहीं होती। तो यहाँ पे ये बहुत सिंपल सी चीज़ है जो आपको समझनी है कि जो भी पेशेंट को डायलिसिस का सजेशन दिया गया है उसकी पहली गड़बड़ कहाँ थी, और उसके बाद दूसरी गड़बड़ भी समझेंगे। अब जब हम बात करते हैं डायलिसिस की, मान लीजिए चलो ठीक है किडनी का प्रोसेस था, लेवल बढ़ गए, अब डायलिसिस आपको फाइनली करवाना पड़ेगा और आप जाते हैं, तो ये डायलिसिस है क्या और इसमें होता क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट बात कि डायलिसिस के वक्त या उसके बाद एक पेशेंट की जो हालत है वो क्यों खराब हो जाती है, वो क्यों कमज़ोर होता जाता है और क्या दिक्कतें आती हैं। देखिए, हमारी किडनी का काम क्या है? हमारी किडनी हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करती है, ये हमें पता है। हमारे बॉडी में जितने भी टॉक्सिन्स बनते हैं, बेकार पदार्थ होते हैं, उनको निकालता है। लेकिन जब किडनी का प्रोसेस कम हो गया या ना के बराबर हो गया, बहुत धीरे हो गया, तो उसकी वजह से बॉडी में, ब्लड में क्रिएटिनिन, पोटेशियम, बहुत सारे वेस्ट मटेरियल इकट्ठे होने लग जाते हैं, जिसकी वजह से हम डायलिसिस कराते हैं। तो जब हम डायलिसिस कराते हैं तो एक्चुअली क्या होता है, डायलिसिस एक मशीन के द्वारा कराया जाता है जिसमें हमारी पूरी बॉडी का जो ब्लड होता है उसको प्योरीफाई किया जाता है, उसको छाना जाता है। अब जब बॉडी को छाना जाता है तो ये काम तो हमारी किडनी करती है हमारी बॉडी में, लेकिन वो कर नहीं रही, इसलिए हम मशीन के द्वारा कर रहे हैं। लेकिन जो ये मशीन है इसमें एक कमी है दोस्तों। मशीन मशीन है, इंसान इंसान है। जो भगवान ने बनाई है प्राकृतिक चीज वो सबसे उम्दा होती है, ये हम सबको पता है। उसी तरीके से जो ये किडनी है वो बड़े शानदार तरीके से इससे वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालती है। प्रयोग में आने वाली सारी चीजें या हमारे शरीर के लिए जितनी भी अच्छी सारी चीजें हैं उसको बॉडी में रख देती है। लेकिन जब कोई डायलिसिस कराता है तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता और होता है इससे उल्टा। हमारा खून प्योरीफाई जरूर होता है, उसमें से वेस्ट मटेरियल बिल्कुल निकलता है, लेकिन उसके साथ वो सारा इंपॉर्टेंट मटेरियल भी बाहर चले जाता है, वो सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें भी बाहर चली जाती हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। जैसे अगर मैं कहूँ प्रोटीन, हमारी इम्यूनिटी पावर, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि डायलिसिस के बाद पेशेंट के अंदर बिल्कुल हिम्मत नहीं बचती और कुछ दिनों में उसकी हालत धीरे-धीरे डाउन होनी शुरू हो जाती है। क्योंकि जब पेशेंट डायलिसिस करा रहा है तो वो अपने सारी चीजें तो ब्लड के साथ निकलवा रहा है ना, प्रोटीन उसका जा रहा है, इम्यूनिटी उसकी जा रही है। इतनी तेज़ी से चीज़ें अभी बॉडी में बन नहीं रही जितनी तेज़ी से डायलिसिस की वजह से बॉडी से निकल रही हैं। मान लीजिए हफ्ते में अगर दो बार डायलिसिस कराना पड़ता है या तीन बार डायलिसिस कराना पड़ता है तो उस व्यक्ति की बॉडी में इन सारी चीज़ों का प्रोडक्शन अभी इतना ज़्यादा नहीं हो रहा जितना ज़्यादा उसका नुकसान हो रहा है। इसीलिए एक डायलिसिस पेशेंट को रिकमेंड किया जाता है कि आप प्रोटीन डाइट लो, ज़्यादा से ज़्यादा लो। लेकिन वो कितनी भी ज़्यादा प्रोटीन डाइट ले ले उसके साथ होगा क्या, डायलिसिस करवाने जाएगा और वहाँ पर सारा प्रोटीन निकल जाएगा। इसी वजह से उसकी बॉडी में क्या होगा, कमजोरी आएगी। क्यों? क्योंकि प्रोटीन से क्या बनती है, मसल बिल्ड होती है ना, सबको पता है। तो मसल्स वाली हर चीज़ में प्रॉब्लम धीरे धीरे आनी शुरू हो जाएगी और शरीर कमज़ोर होना शुरू हो जाएगा। अब इस पूरे प्रोसेस में मेरे को एक बात बताओ कि हम किडनी पर कहाँ वर्क कर रहे हैं, हम किडनी के फंक्शंस पर कहाँ वर्क कर रहे हैं? डायलिसिस से पहले भी नहीं, डायलिसिस के बाद भी नहीं, दवा तो हम उस चीज़ की खा ही नहीं रहे, तो क्या हमें उसका रिजल्ट मिलेगा? क्या कभी डायलिसिस बंद होगा अगर आप ऐसी दवा ले रहे हो? हाँ, आंसर आपको मिल गया। तो यहां पर अब सवाल उठता है कि अगर ऐसे बंद नहीं होगा तो भाई क्या करें जिससे हमारा डायलिसिस बंद हो जाए या किडनी की बीमारी को सही टाइम पर ठीक तरीके से कंट्रोल किया जा सके। इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। स्क्रीन पर नंबर दिख रहे हैं, उस नंबर पर अपनी रिपोर्ट शेयर करो। हमारे डॉक्टर्स की पूरी टीम बैठी हुई है, वो आपकी रिपोर्ट को पढ़ेगी, स्टडी करेगी और उसके हिसाब से वो आपको बताएंगे कि किस तरीके से अगर आपके क्रिएटिनिन लेवल, पोटेशियम लेवल बढ़े हुए आ रहे हैं तो आप उसे कंट्रोल कर सकते हो, और अगर आपकी स्थिति डायलिसिस तक पहुंच गई है तो कैसे आप अपने आप को डायलिसिस से बचा सकते हो, या अगर आप डायलिसिस अभी करवा रहे हो तो किस तरीके से वो डायलिसिस, जैसे अगर हफ्ते में तीन है तो तीन से कैसे दो और दो से कैसे एक, और उसके बाद धीरे धीरे डायलिसिस करवाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सिर्फ इतना सा काम करना है। या फिर इन नंबर्स पर आप डायरेक्ट कॉल करके हमारे डॉक्टर से फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्ट कर सकते हो। तो अभी कॉल करो और अपनी समस्या का समाधान लो, क्योंकि हमें इतना तो पता लग गया कि समस्या किसकी है, किडनी की। तो वर्क किस पे करना पड़ेगा, किडनी पे। और किडनी पे कैसे वर्क करना पड़ेगा, तीन तरीके से, डाइट, एक्सरसाइज, दवाई। जब तीनों तरीके का सही कॉम्बिनेशन कोई व्यक्ति फॉलो करता है तो उसे बहुत जल्दी अपने क्रिएटिनिन लेवल, पोटेशियम लेवल में गिरावट देखने को मिलती है, रिपोर्ट्स अच्छी देखने को मिलती है और लाइफ भी स्टेबल हो जाती है।